आज मेरे लिए स्वभाग्य और आनन दोनों का विशय है कि मैं उस जगह पे आया हूँ जो नकेवल भारत पूरी दुनिया भर के लिए चेतना जागरूद करने की जगह है यही वो स्तान है जहां भारत की आकाक्स गंगा के सबसे तेजस्वी तारले स्वामी विवेकानन ने जन्मन लिया था स्वामी जी ने अपनी अलपायायू के अंदर ही भारत का ज्यान भारत की संस्कूर्ती भारत के दर्शन को विश्व भर में दिग विजय कराने का काम किया था जब अमरिका के अंदर सर्वधर्म सम्मेलन हुआ उस वक्त स्वामी जी ने अपने एक ही व्याक्य से सनातन धर्म का विश्व बंदूत्व की व्याक्या को पूरी दुनिया को परिचित कराया था स्वामी जी वो सक्सियत थे जिनोंने आदूनिक्ता और आध्यात्म को जोडने का काम किया और पूर्य देश का आखवान किया था कि पचास साल तक सब लोग अन्य देवी देवताओं को भूलकर भारत माता का आराधन करें तो ये देश जागरूत हो जाएगा और उसके ठीक पचास साल बाद भारत के आजादी मिली थी और मैं आज यहां आकर स्वामी जी के जन्मस्थान पर उनके पूर्खों के पूजास्थान पर स्रधानजली स्वामी जी को दी है और एक नई चेतना यहां से प्राप्त करकर मैं जा रहा हूं और मैं आज भी मानता हूं कि स्वामी जी के विचार उस वक जितने प्रासंगीक थे आज भी उतने ही प्रासंगीक है दुनिया को स्वामी जी के विचार की उस्वक जितनी जरूरत थी उससे ज़्यादा जरूरत सायद आज है और मैं इस थान पवित्र स्थान पर इस वर से यही प्राह्ना करता हूँ कि हम सब को स्वामी जी के बताय हुए रास्ते पर चलने की आसिरवात दे और चलने की प्रेणा दे और मेरा निस्चित मानना है कि यह मार गही न केवल भारत समगरे विश्वा के कल्यान का मार खूल सकता है कि अमार खूल सकता है को शोड़ शोड़े आपक्राइब कर दो की लिए थैस आप चलने की आपक्राइब खूल संगे की आपक्राइब क्यों से तटर्व मैं से लिए जुए ृच्वे दूए अजिए वागरहिका कर अजे तरक दुए पर दूलाउब झाल झाल